नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा दो प्रथम भाषा हिंदी में से पाठ नौ Chaand ka kurta का अभ्यास करेंगे।
बच्चों, अभी आपकी रीडर बुक निकालिए। रीडर बुक में पेज नंबर सिक्सटी टू निकालिए, उसमें अभ्यास करेंगे। आइए बातचीत करें, आइए बातचीत करें। फर्स्ट वन देखिए, चाँद ने अपनी माँ से क्या जिद की? चाँद ने अपने माँ से क्या जिद की? चाँद ने अपनी माँ से ऊन का एक मोटा झिंगोला सिलवाने की जिद की। चाँद ने अपनी माँ से ऊन का एक मोटा झिंगोला सिलवाने की जिद की। सेकंड वन ख, चाँद किस तरह यात्रा पूरी करता है? चाँद किस तरह यात्रा पूरी करता है? सर्दियों में चाँद टिटुर टिटुर कर यात्रा पूरी करता है। चाँद क्या करता है? सर्दियों में चाँद टिटुर टिटुर कर यात्रा पूरी करता है। थर्ड वन, कविता को याद कीजिए और कक्षा में सस्वर वाचन कीजिए। कविता को याद कीजिए और अच्छे से पढ़िए। नेक्स्ट बिट देखिए बच्चों, अब लिखा जाए, अब लिखा जाए। मैं फर्स्ट वन देखिए, सही उत्तर के सामने सही का निशाना लगाइए। सही उत्तर के सामने सही का निशाना लगाइए। उसमें फर्स्ट वन क, कौन प्रतिदिन घटता बढ़ता है? कौन प्रतिदिन घटता बढ़ता है? फर्स्ट वन झिंगोला, सेकंड वन चाँद, थर्ड वन माँ। कौन घटता बढ़ता है? चाँद। सेकंड बॉक्स में सही का निशाना लगाइए। बच्चों अभी नेक्स्ट पेज देखिए। नेक्स्ट पेज में सेकंड वन देखिए, चाँद किस चीज का झिंगोला बनवाना चाहता है? चाँद किस चीज का झिंगोला बनवाना चाहता है? फर्स्ट वन कपड़े का, सेकंड वन ऊन का, थर्ड वन रेशम का। चाँद किस चीज का झिंगोला बनवाना चाहता है? ऊन का। सेकंड बॉक्स में सही का निशाना लगाइए।
बच्चों, अभी आपकी क्लास वर्क निकालिए। प्रीवियस क्लास में आप शब्दार्थ लिखे थे ना, आज हम प्रश्नों के उत्तर लिखेंगे। फर्स्ट वन देखिए, प्रश्न एक, चांद ने अपनी माँ से क्या जिद की? इसका उत्तर है, चांद ने अपनी माँ से ऊन का एक मोटा जिंगोला सिलवाने की जिद की। चांद ने अपनी माँ से क्या जिद की? इसका उत्तर है, चांद ने अपनी माँ से ऊन का एक मोटा जबला सिलवाने की जिद की। प्रश्न दो, चांद किस तरह यात्रा पूरी करता है? चांद किस तरह यात्रा पूरी करता है? इसका उत्तर है, सर्दियों में चांद टिटुर टिटुर कर यात्रा पूरी करता है। सर्दियों में चांद टिटुर टिटुर कर यात्रा पूरी करता है। बच्चों, इन दो प्रश्नों के उत्तर आपके क्लास वर्क में नीट हैंड राइटिंग से अच्छे से लिखिए। धन्यवाद बच्चों।